दोस्तों, आज का समय कंप्यूटर और इंटरनेट का है और अगर कोई स्टूडेंट कंप्यूटर से रिलेटेड कोई भी कोर्स करता है तो यह उसके अच्छे भविष्य को सुनिश्चित करता है। आज हर जगह कंप्यूटर का प्रयोग हो रहा है और हर दिन कंप्यूटर का प्रयोग बढ़ता ही जा रहा है। तो आज मैं आपको कंप्यूटर से रिलेटेड ITI course COPA के बारे में जानकारी दूंगा, जिसे करने के बाद कोई स्टूडेंट कंप्यूटर से रिलेटेड बेसिक काम को कर सकता है और एक अच्छी सैलरी के साथ कंप्यूटर के क्षेत्र में अपने करियर की शुरुआत कर सकता है। कोपा ITI यानी computer operator and programming assistant एक कंप्यूटर से रिलेटेड कोर्स है, जिसके बारे में पूरी जानकारी हर एक स्टूडेंट को जो ITI करने की सोच रहा है जरूर रखना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कोपा ITI course के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। मैं बताऊंगा कि यह कोर्स क्या होता है, किनको यह कोर्स करनी चाहिए, इस कोर्स के दौरान स्टूडेंट क्या सीखते हैं, कोर्स के लिए Eligibility क्या होता है, कोर्स का ड्यूरेशन क्या होता है, admission procedure क्या होता है, tuition fees क्या होता है, इस कोर्स के बाद करियर ऑप्शंस क्या हैं, जॉब की ऑप्शंस क्या हैं, हायर एजुकेशन के ऑप्शंस क्या क्या हैं, साथ में books कौन से खरीदनी चाहिए, syllabus क्या है। इसके अलावा भी कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको ITI COPA course क्या होता है यह पूरी तरह क्लियर हो जाए। वीडियो शुरू करने से पहले एक स्पेशल रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे इस चैनल career connections पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें। मैं आपके करियर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर वीडियो लाते रहता हूं जो आपके लिए काफ़ी मददगार साबित हो सकता है। ITI COPA का मतलब होता है computer operator and programming assistant. जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, यह कोर्स कंप्यूटर से रिलेटेड है, जिसके दौरान आपको कंप्यूटर से रिलेटेड बेसिक टॉपिक जैसे कि कंप्यूटर को कैसे ऑपरेट करना है, बेसिक प्रोग्राम्स जैसे कि Microsoft Office, Microsoft Excel, Photoshop, web designing वगैरह भी सिखलाया जाता है। इस कोर्स का मकसद ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को स्किल्ड बनाना है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को टेक्निकल नॉलेज देना है। किनको यह कोर्स करनी चाहिए? जो स्टूडेंट कम समय में कम फीस पे कर एक ऐसा कोर्स करना चाहते हैं जिससे एक अच्छी नौकरी मिल जाए या एक ऐसे फील्ड में नौकरी मिले जिसमें ग्रोथ की संभावना बहुत ज़्यादा है, तो वैसे स्टूडेंट्स को यह कोर्स करनी चाहिए। जिन स्टूडेंट्स का इंटरेस्ट कंप्यूटर फील्ड में है वह भी इस कोर्स को कर सकते हैं। साथ में मेरा मानना है कि अगर कोई व्यक्ति कंप्यूटर से रिलेटेड कुछ कोर्स करना चाहता है तो वह भी इस कोर्स को ज्वाइन कर सकता है, क्योंकि इस एक साल के कोर्स के दौरान आपको कंप्यूटर से रिलेटेड बेसिक सारी टॉपिक्स को सिखलाया जाता है, बताया जाता है। साथ में आपको एक सर्टिफिकेट भी मिल जाता है जिसके आधार पर आप कहीं भी नौकरी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस कोर्स के दौरान स्टूडेंट क्या सीखते हैं? इस कोर्स के दौरान स्टूडेंट्स को कंप्यूटर से रिलेटेड महत्वपूर्ण टॉपिक जैसे कि fundamentals of computer, computer software कैसे इंस्टॉल करना है, कंप्यूटर हार्डवेयर का बेसिक, पर्सनल कंप्यूटर को कैसे ऑपरेट करना है, डाटा एंट्री का कॉन्सेप्ट, टाइपिंग स्पीड कैसे बढ़ाना है, networking concept, web designing का basic concept, cyber cafe management, database management और साथ में एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स भी सिखलाया जाता है। इस कोर्स के Eligibility की बात करें तो दसवीं पास कोई भी स्टूडेंट इस कोर्स को ज्वाइन कर सकता है। मिनिमम परसेंटेज 35 होना चाहिए और छात्र की उम्र कम से कम 14 साल और अधिकतम 40 साल से कम होनी चाहिए। ITI COPA की एडमिशन प्रक्रिया बहुत ही आसान है। आप दो तरह से एडमिशन ले सकते हैं। लगभग सभी प्राइवेट ITI कॉलेज में आप डायरेक्ट एडमिशन आपके टेंथ मार्क बेसिस पर ले सकते हैं। वहीं गवर्नमेंट ITI कॉलेज में आपको entrance exam लिखना होगा, जिसमें अच्छा स्कोर करना जरूरी होता है। यह सब कुछ टॉप entrance exam है। अगर आप इस कोर्स के बारे में विस्तार से पढ़ना चाहें तो मेरी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। आप अपनी सुविधा के अनुसार इंग्लिश या हिंदी में article पढ़ सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ITI COPA course का ड्यूरेशन एक साल का होता है। इसमें छः छः महीने के दो सेमेस्टर होते हैं। आपको दोनों ही सेमेस्टर के दौरान थियोरेटिकल और प्रैक्टिकल मेथड से कंप्यूटर की बारीकियों को पढ़ाया जाता है। अगर आप इस कोर्स के लिए ज़रूरी books खरीदना चाहें तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। आप अमेजोन से घर बैठे ज़रूरी बुक खरीद सकते हैं। कोपा ITI कोर्स का tuition fees सरकारी कॉलेज के लिए बहुत कम और प्राइवेट कॉलेज के लिए थोड़ा ज़्यादा होता है। सरकारी कॉलेज में फ़ीस 2000 से लेकर 5000 तक हो सकता है। वहीं प्राइवेट कॉलेज में आपको कोर्स कंप्लीट करने के लिए एक साल का फीस दस हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार तक भी देना पड़ सकता है। इस कोर्स को करने के बाद जॉब की संभावनाएं बहुत ज़्यादा है। आप गवर्नमेंट या प्राइवेट सेक्टर में जॉब पा सकते हैं। सरकार की तरफ से कुछ पोस्ट के लिए केवल ITI COPA वाले को ही अप्लाई करने की इजाज़त होती है। इस कोर्स को करने के बाद स्टूडेंट्स को block office, police department, government welfare office, college और यूनिवर्सिटी में नौकरी मिली है। वहीं प्राइवेट सेक्टर की बहुत सारी बड़ी और छोटी कंपनियों में भी लोगों को नौकरियां मिली है। इस कोर्स के बाद रोल की बात करें तो आपको computer operator, data entry operator, instructor का रोल मिल सकता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स इस कोर्स के बाद साइबर कैफ़े में काम करते हैं या अपना खुद का साइबर कैफ़े शुरू करते हैं और वे वहां से अच्छी कमाई कर पा रहे हैं। salary की बात करें तो शुरुआती salary आठ हज़ार से बारह हज़ार तक मिल सकती है और एक्सपीरियंस के साथ यह बढ़ता जाएगा। अगर आप सरकार की तरफ से लाए जाने वाले अप्रेंटिस प्रोग्राम को ज्वाइन करते हैं तो वहाँ भी आपको एक से दो साल के लिए लगभग छः हज़ार महीना मिल सकता है। लेकिन यह एक से दो साल का एक्सपीरियंस आगे आपको अच्छी नौकरी, अच्छी salary के साथ दिलाने में काफ़ी मदद कर सकता है। हायर एजुकेशन की बात करें तो स्टूडेंट इस कोर्स के बाद ट्वेल्थ ज्वाइन कर सकते हैं या फिर अगर उन्होंने इस कोर्स के दौरान ही एन आई ओ एस से ट्वेल्थ ज्वाइन कर लिया है तो अगले एक साल में वह अपनी ट्वेल्थ की डिग्री प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे स्टूडेंट डी सी ए या diploma in computer engineering course के लिए भी जाते हैं। वहीं कुछ स्टूडेंट सी टी आई कोर्स करके ITI में ही ट्रेनर की नौकरी प्राप्त कर लेते हैं। कोर्स के syllabus की बात करें तो दोनों सेमेस्टर में आपको प्रैक्टिकल और थियोरेटिकल दोनों तरह से कंप्यूटर से रिलेटेड टॉपिक को पढ़ाया जाता है। साथ में आपको कंप्यूटर में आने वाले बेसिक प्रॉब्लम्स के बारे में भी बताया जाता है और एक इंपॉर्टेंट टॉपिक एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स भी पढ़ाया जाता है। इस कोर्स के लिए कुछ टॉप के कॉलेजेस की बात करें तो यह सब कुछ टॉप के कॉलेजेस हैं।
इसके अलावा भी अपने इंडिया में बहुत सारे ITI कॉलेज हैं जो आपको COPA course करवाते हैं, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप जहां भी रह रहे हैं उसके आसपास आपको ज़रूर ITI COPA के लिए गवर्नमेंट या प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा, आप वहां से इस कोर्स को कर सकते हैं। इस एक साल के कोर्स के दौरान स्टूडेंट्स को ध्यान इस बात का रखना है कि जो भी उनको थियोरेटिकल और प्रैक्टिकल क्लासेस ली जा रही हैं, जो पढ़ाया जा रहा है, उस कॉन्सेप्ट को उनको क्लियर रखना है। उन सारे टॉपिक्स पर उनको अच्छे से कमांड करना है, कंप्यूटर पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि ITI COPA course का यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें। आपकी तरफ से कोई सुझाव या सवाल हो तो मुझे कमेंट कर बता सकते हैं। धन्यवाद।